से मिलते हैं दानिश, जिनकी ऑल इंडिया 171 रैंक है और इनको एनआईटी सूरत कल अलॉट हुआ है। और मैं दानिश के बारे में बताने से पहले बताना चाहूंगा कुछ बातें। सबसे पहले दानिश भोपाल में ही है और इन्होंने फाइनल ईयर के साथ ये रैंक अचीव की है और बहुत ही ऑड कंडीशन में इन्होंने, घर की सिचुएशन ऐसी नहीं थी, पर उस सिचुएशन के साथ अपनी ट्यूशंस पढ़ाई, मैनेज किया सब कुछ और इतनी अच्छी रैंक अचीव की। तो सबसे पहले दानिश, आपको इस रैंक के लिए बहुत बहुत बधाई।
Thank you sir, thank you so much.
और, और दानिश, आप अपनी सक्सेस स्टोरी जरूर बताइए, क्योंकि कई बच्चे ऐसे होते हैं जिनकी इकोनॉमिकल कंडीशन उतनी अच्छी नहीं होती है और वो ऐसे में कई बार रुक जाते हैं या उन्हें लगता है कोई उनकी मदद करने वाला नहीं है या हम क्या करेंगे। तो आप अपनी सक्सेस जर्नी को बताइए कि आपने कब पहले तो NIMCET के लिए सोचा, फिर कैसे पढ़ाई की और किस ढंग से सब कुछ मैनेज किया, जिससे कि वो बच्चे जो कि फाइनल ईयर में हैं, जो फाइनेंशियली वीक हैं, वो ये समझ पाए कि हमें लाइफ में क्या करना चाहिए और हम कैसे कर सकते हैं।
बिल्कुल सर। सो सर ने मेरा इंट्रोडक्शन दे ही दिया है। First of all I am SHAIKH DANISH and I got 171 AIR in NIMCET 21। And सबसे पहले शुक्रिया अदा करना चाहूँगा अल्लाह ताला का, जिसने सबसे, अ, खुशनसीब, अ, ज़िंदगी अता फरमाई मुझे। साथ ही साथ मैं शरद सर का बहुत बहुत ज़्यादा शुक्रिया अदा करना चाहूँगा, जिन्होंने इस प्लेटफॉर्म पे लाके मुझे खड़ा किया। और उसके बाद मेरे पेरेंट्स, जिन्होंने लगातार कोशिश करी, लगातार प्रयास करते रहे, मेरी हाँ, हर एक चीज़ पे उन्होंने ध्यान दिया। और उसके बाद मेरे फ्रेंड्स जो मेरे हमेशा साथ रहे, उन सबका मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगा। और सो NIMCET की जो जर्नी थी वो बहुत अच्छी रही। Impetus Gurukul के साथ, इम्पीटस के, आ, फैमिली मेंबर्स के साथ बहुत ज़्यादा मैंने इंजॉय किया अपनी पढ़ाई को और अपने, आ, चीज़ों को बहुत ज़्यादा डेली रूटीन से कनेक्ट करके रखा, जिसका रिजल्ट आज मेरे सामने ही है। और सबसे पहले जो मैंने NIMCET के बारे में सोचा था वो मैं, आ, एक टूर पे गया था, मैथ्स के टूर पे, तो वहाँ पे पता चला कि NIMCET का भी एक चीज़ होती है जिसके थ्रू हम एमसीए कर सकते हैं और प्रेस्टिजियस कॉलेजेस में जा सकते हैं, लाइक एनआईटी एंड बड़े-बड़े कॉलेज जो, आ, यूनिवर्सिटीज़ हैं उसके, उसमें जा सकते हैं। एंड then जब मैं, आ, कोशिश करता गया, मेरे को पता चला बहुत सारे इंस्टीट्यूट हैं जो NIMCET की प्रिपरेशन कराते हैं। सबसे पहले तो मुझे एक इंदौर में एजेंट मिले, जिनका परिचय आप बहुत अच्छी तरीके से जानते होंगे। तो वो जो एजेंट है उनको कॉल किया तो सबसे ज़्यादा उन्होंने, आ, फीस के बारे में बोला, जो कि मैं अफोर्ड नहीं कर सकता था और एक मैं बहुत, आ, लो बैकग्राउंड से आया हूँ। सो मुझे, आ, कहीं ना कहीं वहाँ से निराशा हुई कि ऐसा क्यों कर रहे हैं, जबकि मैं बहुत पढ़ाई में अच्छा था और शुरू से ही मेरा पढ़ाई में बहुत ज़्यादा दिलचस्पी था। बट जिस दिन मैं शरद सर के पास आया, जिस दिन मैं शरद सर से मिला, Impetus Gurukul में देखा, तो मुझे लगा नहीं कि इसके अलावा कोई मेरे लिए बेस्ट हो सकता है। यहाँ का एनवायरनमेंट, यहाँ का जो भी डेली रूटीन सर ने मुझे प्रोवाइड किया, सर ने अपना बेस्ट दिया मेरे लिए, क्योंकि सर को पता था कि स-, मैं कुछ ना कुछ तो कर ही सकता हूँ। तो सर को बहुत ज़्यादा यकीन था और, अ, सर, सर के ही बदौलत आज मैं यहाँ पर हूँ और उनका इसका जो पूरा क्रेडिट है वो शरद सर को ही जाता है, जिन्होंने निरंतर प्रयास करके मुझे ये सक्सेस दिलाई। और हालांकि मैं अपने जो एम था मेरा, उस एम से मैं कुछ पॉइंट दूर रहा हूँ, लेकिन मुझे इस बात की खुशी है कि मेरे आ, साथ वाले मुझसे बहुत ज़्यादा खुश हैं, मेरे परिवार मुझसे बहुत ज़्यादा खुश है। और आज एनआईटी सूरतकल जैसा कॉलेज जो एक एनआईआरएफ में भी अभी टॉप टेन में आया है और वो कॉलेज मिला है, तो अपने आप को बहुत प्राउड फील कर रहा हूँ यहाँ से जाने के बाद। और NIMCET का जो एक रूटीन था, यहाँ का जो रूटीन था, यहाँ का जो बिहेवियर मिला, उसका तोड़ मुझे नहीं लगता कि कहीं पर भी मिलेगा। लोग जितना भी बोलना चाहें, जितना भी कहना चाहें, वो सब कह लें। अगर यहाँ पर कचरा आता है, अगर यहाँ से कचरा आएगा तो यहाँ से फिल्टर होकर जाएगा। बिना फिल्टर के यहाँ कोई काम नहीं है। Impetus Gurukul is a platform where all the students will filter and perform their uh, very well performance. साथ ही साथ इम्पीटस में सबसे ज्यादा मैंने ये सीखा है कि अपने से ज्यादा दूसरों का ख्याल कैसे रखा जाए। साथ ही साथ हम तो पढ़ रहे हैं, जो हमें आता है और सामने वाले को नहीं आ रहा, तो हम उसको अपना बेस्ट कैसे प्रोवाइड करे जाएं। क्योंकि सर ने हमको एक बात सिखाई है कि लर्निंग बढ़ाने से कभी खत्म नहीं होती। लर्निंग जब भी हम करेंगे और साथ ही साथ हम दूसरे को पढ़ाएंगे तो हमारी लर्निंग और ज़्यादा इंक्रीज होगी। तो इसी के साथ मैं अपनी कोचिंग भी स्टार्ट कर दी थी। मैं घर पे बैठ के बैठ के पढ़ाता भी था, साथ में यहाँ पर आके पढ़ता भी था। NIMCET की प्रिपरेशन के दौरान बहुत सारे ऊपर नीचे आ, आ, बहुत सारे लेवल्स आए मेरे पास, बहुत सारी हर्डल्स आई जिसको मुझे क्रॉस करना पड़ा। कभी टेस्ट में मार्क्स नहीं आते थे, कभी परफॉर्मेंस लो रहता था, कभी क्लास में हेडेक होता था, बहुत सारे इश्यूज आए। बट ओवरकम करना हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। अगर हम आज सीरियस नहीं हुए तो आज के बाद अगर आने वाले जितने भी साल होंगे हम उसमें कभी भी सीरियस नहीं हो पाएंगे। यही जो दो से तीन साल है, यही हमारी लाइफ का टर्निंग पॉइंट है। आज ये जिस मुकाम पे खड़ा हूँ, इसके बाद मुझे लग रहा है कि नहीं, मैं कुछ लाइफ में कर सकता हूँ और अभी मैंने जो किया है उससे आगे ही मैं उसको रिपीट करना चाहूंगा। और साथ ही साथ जो लोग इम्पीटस से जुड़े हैं वो भली भांति जानते हैं इन सब चीज़ों को कि जो आज जो प्रोग्रेस है, जो इम्पीटस का रिकवरी है, जो इम्पीटस बच्चों को पढ़ाता है, इम्पीटस में ना ना ही केवल टॉपर्स आते हैं बल्कि वो भी आते हैं जो कुछ नहीं कर सकते, जिनकी निराशा बिल्कुल निराश के निराशा के कगार पे रहते हैं, वो तक इम्पीटस में आके अचीवमेंट पा सकते हैं। तो लोग इस बारे में ज़रूर बोलते हैं और बोलना जायज़ है कि आपके यहाँ इतने कम स्कोर्स आता है, आपके यहाँ टॉप रैंकर्स नहीं आते। नहीं, हमें रैंक से मतलब नहीं है, हमें बच्चे को जहाँ थे हम उससे ऊपर पहुँचाने से मतलब है। तो यहाँ की सबसे अच्छी ब्यूटी जो मुझे लगती है वो यही चीज़ लगती है।
देखिए, जैसा अभी दानिश ने बोला, बिल्कुल सच बात है। मेरा एक मानना है और आपने यहाँ पढ़ा है, देखा ही होगा कि हर बच्चा पढ़े और हर बच्चा बढ़े, कोई ऐसा ना हो कि फाइनेंशियल प्रॉब्लम की वजह से पीछे रह जाए। आज यही रीजन है कि आज इंडिया में शायद ही कोई ऐसा बच्चा हो जो NIMCET की तैयारी कर रहा हो या एमसीए की और Impetus Gurukul से ना जुड़ा हो, डायरेक्ट इनडायरेक्ट, चाहे कोई कुछ भी कहे। इवन हर तरह के इंस्टीट्यूट भी जुड़े हुए हैं, बच्चे भी जुड़े हुए हैं, इसीलिए कई लोगों को प्रॉब्लम भी होती है उससे, बट वो अलग बात है। पर इम्पीटस की एक कोशिश यही है कि हमें तो बढ़ना ही है, पर हमें अपने साथ वालों को भी आगे बढ़ाना है। केवल हम खुद बढ़ गए तो क्या किया, अपने लिए तो सभी जीते हैं, जो औरों के लिए जीता है वो एक्चुअल में लाइफ होती है। और यही कल्चर Impetus Gurukul का है और वो इस कल्चर को कभी नहीं छोड़ेगा। क्योंकि एक जैसे अभी आपने एक बीच में वर्ड बोला था कचरा, मैं नहीं मानता कोई कचरा होता है कोई वीक होता है, एक्चुअल में उसे सही समय पे गाइडेंस नहीं मिलता। तो जब बच्चा अपने यहाँ आता है तो कई बच्चे इतने वीक होते हैं, पर उसके बाद वो ये रिजल्ट देते हैं, ये सबसे बड़ा अचीवमेंट होता है। और मेरा ये मानना है कि सही समय पे अगर गाइडेंस मिल जाए तो कोई भी कुछ कर सकता है। पर कई बच्चे बाई चांस की बात होती है कि इलेवेंथ ट्वेल्थ में उन्हें कोई बताने वाला नहीं होता, कोई प्रॉपर गाइड नहीं करता, इसलिए ऐसा होता है। तो कोई बच्चा कभी भी कमजोर नहीं होता। मैं आप सभी बच्चों को एक बात बोलूंगा कि आप कोई कमजोर नहीं हो, ना ही कोई फाइनेंशियल प्रॉब्लम की वजह से पीछे होता है। बस एक बार ठान लो और बढ़ जाओ। आज अगर हम देखें तो Impetus Gurukul ने जो NIMCET 21 का रिजल्ट दिया वो इंडिया का बेस्ट रिजल्ट है, नंबर 1 रिजल्ट है। और सबसे खास बात है इसमें हर तरह का बच्चा है, यानी वो बच्चा भी है जिसने क्लासरूम कोर्स किया, ऑनलाइन किया, टेस्ट सीरीज किया, मैजिकल कोर्स किया। ये एक अचीवमेंट है। जो बच्चे घर से बाहर नहीं निकल सकते थे उन्होंने भी घर पर रह के दिया। ये एक जो पहल है ना Impetus Gurukul की, ये एक अलग पहचान है और आपने भी उसमें किया। अब मैं चाहूंगा कि आप जरूर ये बताओ, क्या आप अपना मैसेज देना चाहोगे जूनियर्स के लिए?
सर की एक और बात जोड़ना चाहूंगा कि यहाँ पर एक ऐसा ट्रीटमेंट दिया जाता है जो मैथ साइंस, जो मैथ्स बैकग्राउंड से रहते हैं वो तो NIMCET के लिए देते ही देते हैं, हालांकि जो मैथ्स नॉन मैथ्स बैकग्राउंड वाले रहते हैं वो तक यहाँ पे झंडे गाड़ के जाते हैं, वो तक यहाँ पे अचीवमेंट्स लेकर जाते हैं। और ये गलत बात है कि अगर आपको मैथ्स नहीं आती और वो बात अलग है कि आपकी बीएससी में या बीसीए में मैथ्स नहीं है तो आप एलिजिबल नहीं होते। इनकेस अगर बीसीए में आपकी मैथ्स है और अगर आपको मैथ्स बिल्कुल नहीं आती तो निराशा की बिल्कुल जरूरत नहीं है। Impetus always ready for you, हमेशा हमेशा तैयार है। और प्रिपरेशन के सवाल रही तो प्रिपरेशन यहाँ पर बेस्ट होती है, सुबह सात बजे से लेकर रात के आठ बजे तक। ऐसा कोई सा भी टाइम नहीं जाता जिसमें शरद सर साथ में ना हो, प्रतीक सर साथ में ना हो, शिवम सर साथ में ना हो। कहीं ना कहीं बेहतरीन गाइडेंस के साथ हमको मिला ही जाता है। इंडिया की टॉप जो इंस्टीट्यूट है, आप अगर मैं बात करूं तो Impetus is one of the top leading institute in in India, in all over India.
जाने दानिश, आपने काफी सारी वैल्यूबल बात बताई। अब आपको, अब आपकी एक सक्सेस जर्नी स्टार्ट हो गई है। अब एनआईटी सूरतकल में भी जाके ऐसे ही परफॉर्म करना है, अपने साथ साथ अपने जूनियर्स जो लोग कहीं वीक हैं, कहीं कुछ प्रॉब्लम आती है, उनको भी आगे बढ़ाना, ऐसे ही आगे बढ़ो। All the best and once again congratulation.
Sir thank you sir. एक और बात कहना चाहूँगा कि जो लोग फाइनेंशियल बैरियर की वजह से अपना कैरियर छोड़ देते हैं या ये सोचते हैं कि नहीं मैं कोचिंग की फीस अफोर्ड नहीं कर सकता, तो आप जानिए कि मैं भी आप में से कोई एक ही था, बट मैंने ये सोचा कि आज अगर मैं फीस अपनी पे नहीं कर पाता तो मैं अपने आप को स्टैंड नहीं कर पाता। तो प्लीज़ अगर आप लोग ये सोचते हैं कि मैं अपना फाइनेंशियल की वजह से अपनी पढ़ाई रोक दूं तो ये बहुत गलत है। आप स्टैंड लीजिए, क्योंकि आपका एक स्टैंड आपकी पूरी फैमिली, आपकी पूरी जनरेशन्स को सुधार सकता है। अगर आज आपने स्टैंड लिया तो आज आपकी जो सक्सेस रेशियो है वो 101% हो जाएंगे, क्योंकि आप अपनी इतनी, अ, वर्स्ट सिचुएशन से लिख के, अ, निकल कर आए हो, तो आपको बेस्ट से कोई भी नहीं रोक सकता है। तो गाइस प्लीज बहुत अच्छे से पढ़ाई करिए, बहुत मोटिवेटेड रहिए, सर से कनेक्टेड रहिए, चाहे वो यूट्यूब से ही क्यों ना हो। सर ओवरऑल जो बताते हैं वो जेन्युइनली NIMCET और लाइफ के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। So thank you so much for everyone for, uh, viewing this video.